दोस्तो साल 2000 में जब नोकिया ने 3310 लाँच किया था तब ये उश टेम का बहुत बड़ा हिट था और नोकिया ने इसके साड़े 12 करोड से जादा यूनिट्स बेचे थे जब हमडी ने नोकिया के फोन्स बनाना शुरू किया 2017 में तो सबसे पहले उसने नोकिया 3310 को रिलाँच किया आज 7 साल बाद हम देखेंगे कि नोकिया 3310 नए वाले मॉडल को 2024 में लेना सही रहेगा या नहीं ऐसे आपको बता दू कि हमडी ने रिसेंटली एक फोटो शेयर किया है अपने सोशल मीडिया पे जिसमें शो हो रहा है कि वो एक और आइकोनिक फोन लेके आने वाले है माई के महने में तो ये शायद नोकिया 3310 का 5G वरिजन हो सकता है या फिर नोकिया 3210 भी हो सकता है आपको क्या लगता है मुझे कॉमेट्स में बताइए बॉक्स के पीछे इसके स्पेक्स लिखे हुए है ये फोन यहां से उपन हो जाएगा सबसे पहले आपको फोन मिल जाएगा इसे हम साइट डग देते हैं बॉक्स के अंदर सबसे पहले आपको इयर फोन मिल जाएगा ये नोकिया का एक बेसिक वाइड इयर फोन है 1200 मH की बैटरी, माईक्रो योजबी चार्जर और क्विक गैड मिल जाएगा ये फोन आपको multiple color option में मिलेगा जैसे की red, yellow, blue और grey मेरे पास यहाँ पर blue color वाला फोन है जो की पुराने वाले 33-10 से काफी मिलता जूलता है ये फोन dual micro 2G SIM को सपोर्ट करता है और आप इसमें 32 GB तक का micro HD card अड़ कर सकते हैं फ्रेंट में आपको earpiece, 2.4 inches की display और एक backlit plastic keypad मिल जाएगा टॉप में micro USB port charging के लिए, बॉटम में 3.5 mm jack, बैक साइड में extra speaker, 2 megapixel camera with flash और Nokia की branding मिल जाएगी फोन features की बात करें तो उसमें आपको English के साथ 12 Indian languages का support मिलेगा torch light मिल जाएगा, इसमें आप wallpaper भी change कर सकते हैं menu style को आप 3 तरीके से change कर सकते हैं, ये 3 by 3 grid है, ये 4 by 4 grid है और ये list view है 5 profiles के अंदर आपको ringtone के साथ साथ vibration का भी support मिलेगा, इसका ringtone सुन लेते हैं font size बढ़ाने का option आपको messaging, contacts और menu तीनों के लिए मिल जाएगा calling and contacts की बात करें तो इस phone में आप 2000 तक contact सेव कर पाएंगे, इसमें 2 से लेके 9 की तक speed dial set करने का option मिलेगा contacts के अंदर आप call image भी लगा सकते हैं, तो जब भी आप call करेंगे आपको ये call image शो होगा इस phone में आपको loud speaker मिल जाएगा और इसमें manually call recording करने का भी option मिल जाएगा जैसे ही call recording on होगा, आपको battery के बाजियों में ये icon शो होगा इसमें आप contacts को block भी कर सकते हैं media की बात करें तो इसमें आपको 2 megapixel का camera मिल जाएगा flash के साथ जिसका quality मुझे decent लगा dual speaker होने के कारण इसके music player की quality अच्छी है इसमें wireless FM नहीं है तो इसमें आपको earphone as a antenna use करना पड़ेगा इसके FM में record के साथ साथ loud speaker भी मिल जाएगा इसमें voice recorder का भी option दिया हुआ है apps और games की बात करें तो इसमें आपको internet browse करने के लिए opera mini browser मिल जाएगा media content access करने के लिए file manager मौसम का हाल जाने के लिए weather reporting app और notes लिखने के लिए notes app भी मिल जाएगा इसमें Nokia का iconic game snake दिया हुआ है जिसे कि आप unlimited time खेल सकते हैं साथी आपको apps and game store से बहुत सारे games भी मिल जाएंगे जिसके शायर limited trial ही मिले आपको 2024 में आने वाले feature phone से अगर आप compare करेंगे तो इसमें आपको 4G, UPI, Auto Call Recording और Wireless FM जैसे feature missing मिलेंगे इसकी कीमत फिलाल Amazon में 3700 रुपे है जो की थोड़ा महेंगा है इससे 1500 रुपे कम में आपको Nokia 110 4G phone मिल जाएगा जिसमें आपको 4G, UPI, Auto Call Recording, Wireless FM और YouTube का support मिल जाएगा तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट्स में बताएं और साथी चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद